तो भाई लोग इस वीडियो में सबसे बड़ा योगदान हमारे मित्र जी अजय जी का है उतना तूरा है हमारे मतलब एक वीडियो बनाने के लिए हमारे साथ और ऐसा दो सब को मिलना चाहिए जो कि हसना मतलब इनका हसना एक जाएज है जो कि आपका स्माइल चांद लगा देता है सर तो ही भाई लोग कैसा आप सब आई होप आप सब पढ़ी आउंगे तो चलिए आप से आज मतलब क्यों करते हैं आपने कभी पेड़ पेशा फरते हु जुड़ बोल रहे हैं नो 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 आइंट तो आपका सबाब क्या होगा नहीं देखा है हाँ अई बात तो सभी मतलब कोई मतलब पेड़ पेशा कभी फरता भी नहीं है तो मतलब आज हम आज को दिखाने वाले पेड़ों पेशा फरता कैसे है तो चलिए बीन आदेर्या के हुए दिखाते हैं एहे रहा नहीं जाता तडप ही ऐसी है ना तो भाई लोग आप देख सकते हो हम आ चुके हैं जिस जगह की हम बात कर रहे थे हैं आप मतलब सकते हो रूपीज कर सकते हो यहां पर मतलब पेड़ पर उपता है तो अभी हम आ चुके हैं उसी खेट में चलिए अभी हम आपको दिखाते हैं हम मतलब किस चीज की बात कर रहे हैं और इसका मतलब पूरा अच्छे से डिफाइन करके आपको बताएंगे कि क्यों ऐसा बोला है हैं यहां पर मतलब क्यों परता है पैसा फरता है तो भाइब लोग मैंने आपको पहले बताए सब्सक्राइब हैं और उसका वैलू होता है इसका यह उता है साधी की टाइम बढ़ जाता है और इससे में भी इसका बेलू बहुत थी ज्यादा है तो अभी जो कौईन है एक किलो पे बार चड़ता है तो अभी 60 रुपय किलो थोक में है तो इस इसाब से आप सो मतलब जोड़ सकते हो 5 रुपय पीस पड़ता है और इसका जो होता है साधी के टाइम 10 रुपय पीस सकते हो जाता है नौर्मल सी बात होती है पीना कहें यहां पे ठोक में फैपारी लोग यहां पे खरीद करें तो चलिये बीना दिवाली के फुलगड़ी तो और वह लोग यह वारे बीच हमारे मौसा जी है तो चलिए इसरे पूस्ते हैं कि पहले सबसे पहले पूस्ता है कि यह जो परबारी का समय था पूरा तूट चुका था यह सही बात है नो सब्सक्राइब तो इसके मतलब फिर से आप देख सकते हैं आपे बैगन का पेड़ है पहले बहुत ही अच्छा हो चुका है अधम न्यू पेड़े के डिजान ले चुका है तो इसको मतलब फिर से नया त पर शुरूर से अंतर लें कम पचीश किलो फड़ता है लाच तक लाच तक कम पचीश किलो से लगाई 35-40 किलो तरस पक्ता है अपने मिनत कहीं साब से और एक किलो पिक ना पीस चड़ जाता होगा यह अच्छा पंदर से बीस पीस और अच्छा सबसे अच्छा रहा तो फांच बश्य कि पांच पांच बैस से कम नहीं होता है अभी अब बता सकते कि इसका अबि जो टाइम है कैसा चल अे ङा आच र行ह बिलीब नहीं आच सकते हो ब्लुigent किछ रहा बाइव भाट यह सळवाले क्या बोलते हैं हम खेटी होती नहीं करेंगे उसे यम पैसा और दूसरी बात आप एक चीज़ और आपको बता दे कि क्या बोलते हैं कि कौन खेती करेगा अगर खेती नहीं करेंगे तो आप लोग खाऊँगे क्या बट लोग क्या काते हैं सिंपली बोल के चले जाते हैं तो चली आप धन्यवाद जाने कांकम पचाइश का तीसरी बिटता है और इक पूरा एक भीज़ा में किडना कर जाता होगा चैनल एक बार और किशे साथ चार दिन है चवुठे दिन दीन चलना है जा रहा है दूसरे खेते बैगन ठोटबवाने आजमी लगे हैं उंपी थिखाते हैं और देख सकते हूं इस चार बेगा का प्लार्ट है आप सकते हूं कर दोंद टे जडंड़ कि टूलाग को अटब अ हाय यह यह वि टख़ को अ को अ जूगफ कि अ टू लगा जो तूब अ टू अ हुआ झाओ विया तू थी ट दो अब देख सकते हो हमारे भाईया भी जो है संतोस भाईया एवी तोड़ रहे हैं और सर अपना हटा रहा है पता नहीं क्यों एलो एलो देख लीजिए सकते हैं अभी अससा जी लगार बतातीशा अभी जो पेड़ अभी एस फो मतले जो तोड़ने में किना निकल ला एक किना श्रीन ख़र रहे हैं और कितना पेड हो गये सब तो वाई लोग जैसा कि आप देख सकते हैं जो हमारे भाईया है इसे ही पैगन तोड़ते हैं और किना भी फूल भी है इसके और अभी किना रुपा किलो चला वे साट पे चला है और अगर बारा पीस चाड़ता होगा नॉर्मली मतलब बता रहे हैं और ज्यादा चाड़ता हो वह इससे मतलब नहीं तो पांच पीस पड़ेगा और उससे ज्यादा चड़ेगा तो तीन चार पर पीस पड़ता है और सीजन के टाइम पे ज्यादा और मतलब इसका क्वास्ट बढ़ जाता है तो ही रहा आज का मेरा ब्लॉग तो भाई लोग आई होप एक वीडियो आपक अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल पर नियुक्त चलने को अगरे सब्सक्राइब कर दीजिएगा अब मिलते किसी और अच्छे वीडियो के साथ तक लिए नमस्कार जहिंजे भारत भाई मजा आया और मैं यह जो मजा है हिंदूस्तान के हर व्यक्ति को द अच्छाइब है बाई स्काराइब कार यहाद जीजिए कर दो बस्क्ति कर दो हैं